हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तो माई चैनल, थ्री इडियर्स में अपनी दमदार एक्टिंग से अपने फैंस का दिल जीत चुके आर माधवन अब अपनी अगली फिल्म रॉकेटरी दी नामभी इफेक्ट में नजर आने वाले हैं इस फिल्म में इसरों के द्वारा मार्स पर पहली अटेम्ट में पहुँचने के पीछे की काहानी को दर्शाये गया है इस फिल्म में आर माधवन इसरों के भार्ति सैंटिस्ट और एरो स्पेस इंजिनियर नामभी नारायनन का किरदार निभाएंगे दरसल नारायनन की दशा किसी फिल्म की तरह ही है शडेयन्थ, आरोग, गिरफतारी और फिर कोड की तारीक पर तारीक 24 साल गुजरने के बाद सुप्रिंग कोड ने ये कहा कि विग्यानिक नारायनन को पुलिस ने बेवजाही गिरफतार किया था शिर्शादालत ने विग्यानिक नारायनन को पचास लाग का मुआपदा देने का वियादेश दिया था रोकेटरी दी नाम भी फर्ट के 1 मिनट 20 सेकंड के ट्रीजर में मंगल यान को लेकर कई सच्चाईयों को सामने लाते हुए दिखाया जा रहा है मिशिन ठू मार्स के लिए उएस सेंटी वन मिलिन डॉलर खर्च किये और 19 प्रयास में सफ़ल हो पाए वही भारत ने सन 2014 में सिर्फ 24 मिलियन खर्च करके अपने पहले ही प्रयास में मार्स पर पहुँचने में सफल हो गए और ये हर भार्तियों के लिए गर्व की बात है और इसके पीछे की सच्चाई दिखाने के लिए ये फिल्म जल्दे ही थीयर्टर में आने वाली है दोस्तों इस टीजर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन वाक्स में दे दिया है आप वहाँ पर जाकर इस टीजर को देख सकते हैं टीजर में एरो स्पेस इंजिनियर नाम भी नाराइन के किरदार में आर माधमन ने कहा अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये कारनामा हम 20 साल पहले ही हासिल कर सकते थे तो मेरा नाम नाम भी नाराइनन है मैंने रॉकेटरी में 35 साल गुजारे और जेल में 50 दिन उन 50 दिनों की कीमत जो मेरे देश ने चुगाई ये कहानी उसके बारे में है मेरी नहीं इस फिल्म के टीजर को आमिर खान ने भी अपने ट्विटर अकाउंट पर शेर किया है उन्होंने कहा है दोस्तों ये देखें मुझे ये बहुत दिल्चस्प लग रहा है